हेलो एंड welcome. आज Toys Pitara में मैं बताने वाली हूँ आपको the classic code cracking game mastermind खेलने का सही तरीका। Mastermind two players game है जिसे खेलने के लिए ये game tray, colourful code pegs और रेड एंड व्हाइट कलर के की पेग्स मिलते हैं। इस गेम में एक प्लेयर कोड मेकर और दूसरा प्लेयर कोड ब्रेकर बनता है। कोड मेकर का काम है कि वो इन कलरफुल पेग्स का यूज करके एक ऐसा सीक्रेट कोड बनाए जो उसका ओपोनेंट ब्रेक न कर पाए, और कोड ब्रेकर का काम है कि वो अपने शार्प माइंड का यूज करके कम से कम टर्न्स पर सीक्रेट कोड को ब्रेक करे। तो गेम शुरू करते वक्त म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पर सबसे पहले ये डिसाइड कर ले कि कौन कोड मेकर बनेगा और कौन कोड ब्रेकर। उसके बाद इस गेम ट्रे को दोनों प्लेयर्स के बीच में कुछ इस तरीके से रखना है कि ये वाली साइड जहां पर सीक्रेट कोड बनाना है वो कोड मेकर की तरफ हो और कोड ब्रेकर यहां उसके ऑपोजिट साइड से खेलेगा और फिर गेम प्ले शुरू होगा। कोड ब्रेकर या तो अपनी आंखें बंद कर लेगा या फिर पीठ करके बैठेगा ताकि कोड मेकर अपना सीक्रेट कोड बना सके। कोड मेकर इन कोड पेग में से कोई भी चार पेग चूज करेगा और इस हिडन लोकेशन में उन पेग्स को अपनी स्ट्रैटेजी के अकॉर्डिंग रखेगा। कोड मेकर अगर चाहे तो किसी एक कलर के दो या दो से ज़्यादा पेग्स भी अपने कोड में यूज कर सकता है। कोड सेट हो जाने के बाद कोड ब्रेकर गेम ट्रे को देख सकता है। कोड ब्रेकर इन कोड पेग्स को अपने सामने दिए गए इस स्लॉट पर रखेगा और कोड मेकर इन की पेग्स को अपने सामने दिए गए इस स्लॉट पर रखेगा। और इन की पेग्स में से एक वाइट और एक रेड पेग को हम अलग करके रख लेंगे जो कि हम स्कोरिंग के लिए यूज करेंगे। स्कोरिंग पेग्स राउंड के एंड में ही यूज होते हैं, इसीलिए इन्हें फिलहाल साइड रख सकते हैं। तो सीक्रेट कोड सेट हो चुका है और दोनों प्लेयर्स को अपने अपने पेग्स मिल चुके हैं। अब कोड ब्रेकर अपनी चांस चलेगा। अब कोड ब्रेकर को अपने पेग्स इस फर्स्ट रो में कुछ इस तरीके से रखने हैं जो कि उसकी समझ के अकॉर्डिंग सीक्रेट कोड हो सकते हैं। फिर उसके बाद कोड मेकर को अपना फीडबैक देना होगा और फीडबैक देने के लिए वो हर रो के सामने ये जो चार स्लॉट बने हुए हैं यहाँ पर अपने की पेग्स रखेगा। अगर कोड मेकर कोई एक वाइट पेग लगाता है तो उसका मतलब है कि इन पेग्स के कलर में से कोई एक कलर ऐसा है जो सीक्रेट कोड के कलर से मैच करता है, लेकिन उसकी पोजीशन गलत है।
अगर कोड मेकर रेड कलर का पेग लगाता है तो उसका मतलब ये है कि इन पेग में से कोई एक कलर ऐसा है जो सीक्रेट कोड के कलर से मैच करता है और साथ में उसकी पोजीशन भी सही है। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हो कि कोड मेकर और कोड ब्रेकर दोनों ने ही एक रेड कलर का कोड पेग रखा है, बट वो एग्जैक्टली एक दूसरे के ऑपोजिट एक स्ट्रेट लाइन में नहीं है और इसीलिए कोड मेकर को इन चारों में से किसी भी एक होल में वाइट की पेग रखना है। इसके अलावा कोड मेकर और कोड ब्रेकर दोनों ने ही एक ऑरेंज कलर का कोड पेग रखा है और ये दोनों ऑरेंज पेग्स एग्जैक्टली एक दूसरे के ऑपोजिट एक स्ट्रेट लाइन में हैं। तो इसीलिए कोड मेकर को अपना फीडबैक देने के लिए इन चारों में से किसी एक होल में एक रेड की पेग लगाना होगा। अब इन चार होल में से कोड मेकर ने दो होल खाली छोड़ दिए हैं, जिसका मतलब है कि कोड ब्रेकर के इस गेस में दो कोड पेग ऐसे हैं जो इस सीक्रेट कोड में है ही नहीं। जैसे कि इस केस में आप देख सकते हो कि कोड ब्रेकर ने व्हाइट और येलो पेग रखे हैं जो कि सीक्रेट कोड में नहीं है। कोड मेकर के फीडबैक के हिसाब से दोबारा से code breaker secret code guess करेगा और फिर इस सेकंड रो में कोड पेग्स को रखेगा। बस ये ही प्रोसेस दोनों प्लेयर्स टर्न बाय टर्न खेलेंगे। अगर कोड ब्रेकर 10 टर्न्स खत्म करने से पहले सही कोड गेस कर लेता है तो वो ये राउंड जीत जाएगा और अगर वो गेस नहीं कर पाता तो कोड मेकर ये राउंड जीत जाएगा।
और जैसे ही कोई एक राउंड खत्म हो जाता है तब दोनों प्लेयर्स अपना रोल चेंज करते हैं और फिर उसी तरीके से गेम को खेलते हैं।
जब कोई प्लेयर एक राउंड जीतता है फिर वो अपने स्कोर पैक को यहाँ बोर्ड की इस लोकेशन पर रखता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि 1, 2, 3 टू 29 तक नंबर्स लिखे हुए हैं जो कि नंबर ऑफ राउंड्स के लिए हैं। तो जो प्लेयर जितने राउंड्स जीतेगा वो अपना स्कोर पैक उतने ही नंबर के आगे लगाता जाएगा।
प्लेयर्स अगर चाहें तो गेम के शुरू में ही ये डिसाइड कर सकते हैं कि वो कितने राउंड खेलेंगे और जो प्लेयर सबसे ज़्यादा राउंड जीतता है वो ही इस गेम का विनर होता है। तो ये था Mastermind खेलने का सही तरीका। Happy playing!